प्रणाम बच्चों, आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। प्यारे बच्चों, क्या आप जानते हैं कि कहानियां हमारे बचपन की एक अभिन्न अंग होती हैं और सिर्फ हमारे ही नहीं, हमारे दादा परदादा, उनके दादा परदादा भी सदियों से कहानियां सुनते आए हैं। आज हम बात करेंगे कहानी लेखन की। जब हम किसी के जीवन की घटना के बारे में लिखते हैं तो वह कहानी बन जाती है। बच्चों, कहानियां जब भी हम सुनते हैं तो हमें पता है कि हमें कैसी कहानी रुचिकर लगेगी, कैसी कहानी रुचिकर नहीं लगेगी। जब तक कहानी में रोमांच ना हो उसे सुनने में आनंद नहीं आता। इसके अतिरिक्त क्या चीजें कहानी को और खूबसूरत बनाती हैं? कहानी का प्रारंभ रोचक होना चाहिए। कहानी की भाषा सरल, स्पष्ट एवं रोचक होनी चाहिए। कहानी के वाक्य चोटे तथा क्रमबद्ध होने चाहिए। कहानी शिक्षाप्रद होनी चाहिए, अर्थात कहानी के अंत में शिक्षा अवश्य निकल के आनी चाहिए। आइए बच्चों, उदाहरण रूपी कहानी पढ़ते हैं। एक राजा था, उसका नाम मायादास था। वह बहुत लालची था। एक बार एक साधु राजा के महल में आए। राजा ने उनका बहुत आदर सत्कार किया। राजा के आदर भाव से प्रसन्न होकर साधु ने राजा से वरदान मांगने को कहा। राजा ने यह वरदान मांगा कि मैं जिस चीज को छू लूं वह सोने की हो जाए। साधु तथास्तु कहकर अंतर ध्यान हो गया। वरदान पाकर राजा बहुत प्रसन्न हुआ। उसने महल के खंभों को छुआ तो वे सोने के हो गए। वह उपवन में गया, वहां उसने जिस पेड़ को छुआ वह सोने का हो गया। यह सब देखकर राजा बहुत प्रसन्न हुआ। कुछ देर बाद राजा को प्यास लगी। जब राजा ने पानी का गिलास हाथ से उठाया तो पानी भी सोने का पिंड बन गया। उसी समय राजकुमारी वहां आ गई। राजा ने उसे गोद में बैठा लिया, लेकिन यह क्या, वह राजकुमारी भी सोने की बन गई। राजा बहुत दुखी था। उसी समय वहां वही साधु पुनः प्रकट हो गए। राजा ने साधु से क्षमा मांगी और वरदान वापस लेने के लिए निवेदन किया। साधु को राजा पर दया आ गई। साधु ने बताया कि बगीचे के तालाब का जल लाकर सभी वस्तुओं पर डालने से वे पहले जैसी हो जाएंगी। राजा ने तालाब से जल लाकर सभी पर डाला तो वे पहले जैसी हो गईं। राजा यह सब देखकर बहुत प्रसन्न हो गया। उसे अपने लालच का फल मिल गया था। शिक्षा, हमें लालच नहीं करना चाहिए। तो बच्चों, आपकी पुस्तक में इसके अतिरिक्त भी कई कहानियां दी गई हैं। हम आशा करते हैं कि आप इन कहानियों को पढ़ेंगे, समझेंगे और इन्हीं के आधार पर कहानी लिखने का प्रयास करेंगे। आज की कक्षा में और इस पुस्तक में हमारे साथ रहने के लिए धन्यवाद।